सबसे शातिर क्रिकेटर कौन? सबसे कामियाब कप्तान कौन? सबसे रईस क्रिकेटर कौन? सबसे चहेता सेलिब्रिटी कौन? यम यस धोनी फ्राम चेन आई, मैंड इट जे हां, सवाल भले ही अलग-अलग हों लेकिन जवाब सिर्फ एक है यानी महिंद्र सिंग धोनी आज जेंटल्मन गेम यानी क्रिकेट के पिच के सबसे कामियाब चहरे महिंद्र सिंग धोनी की शक्सित का पूरी दुनिया सजदा कर रही है दरसल अमेरिका की नामी पत्रिका फोब्स ने साल 2012 में हिंदुस्तान की सौ सबसे कामियाब और लोगप्रिये सेलिब्रिटीज की फहरिस जारी की है जिसके मताबिक देश में ऐसा दूसरा कोई सेलिब्रिटी नहीं जो धोनी की शक्सित को चुनौती दे सके खास बात तो ये है कि लोगप्रियेता की इस टक्कर में धोनी ने सलमान खान, शारुक खान और सचिन तंदूलकर तक को पीछे छोड़ दिया है फोब्स के मताबिक जहां देश में लोगप्रियेता के पैमाने पर सबसे ज्यादा फैंस महिंदर सिंग धोनी के पास है तो महिं दूसरे नंबर पर सलमान खान और तीसरे नंबर पर शारुक खान आते हैं जबकि सचिन तंदूलकर को चोथा और अविताब अच्चन को पांचवा स्थान मिला है दूसरे तरफ कमाई के मामले में माही देश के तमाम स्पोर्ट सेलुबिर्टीज से तो आगे हैं ही साथ ही इस बार धूनी ने फिल्म जगत के भी कई बड़े नामों को पीछे छोड़ दिया है सिर्फ पांच साल के कप्तानी के करियर में देश को दो दो वर्ल्ड कप जिता कर सुनहरे सपने से रूबरू कराने वाले मैजिक मैन माही आज देश के साथ साथ वर्ल्ड क्रिकेट के सबसे रईस क्रिकेटर हैं अब इसे दोनी की शक्सियत की ताकत ही कहा जाएगा कि कमाई के मामले में भी माही देश की सेलिबरिटीज की फैरिस में तीसरे नमबर पर हैं और उनके सामने ना तो सचिन युवराज जैसे क्रिकेटर टिक पाए और ना ही अमिताब बच्चन अक्षे कुमार जैसे बॉलिवूड स्टार फोब्स के मताबिक बीते साल 2012 में धोनी 135.16 करोड की कमाई करते हुए देश के तीसरे रईस सेलिबरिटी रहे तो वहीं बॉलिवूड के बादशाथ शारुख खान 202.8 करोड की कमाई के साथ नमबर एक पर जबकि सल्मान खान ने 144.2 करोड की कमाई कर दूसरा नमबर हासिल किया इसी फैरिस में जहां सबसे ज्यादा कमाई के नाम पर अक्षे कुमार चौथे नमबर पर रहे तो वहीं अमिता बच्चन पांचवे साचिन तंदूल कर छटे और करीना कपूर साथवे स्थान पर रही वहीं विरेंदर सहवा को आठवा जबकि विराट कोली को नौवा स्थान मिला है मतलब साफ है कि भले ही धोनी की कप्तानी में टीम इंडिया का बीतासार सबसे बुरा रहा हो लेकिन फैन्स की नजरों में आज भी धोनी देश के सबसे चहेते सेलिबरिटी है पोर्ट्स डेस्क लाइव इंडिया